नमस्कार दोस्तों, आज एक और नई video में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपके पास platina 100 cc bike है, ठीक है, और कई बार क्या होता है कि बरसात की जब मौसम आती है तो कई बार क्या होता है कि पानी जब बरसात की मौसम आती है, बरसात आती है, तो तब जो पेट्रोल का टैंक है तो इसमें से कई बार पानी थोड़ा बहुत अंदर उतर जाता है, अंदर इंक्लूड हो, जा, हो जाता है पेट्रोल के अंदर, ठीक है, जो जिसके कारण जो है बाइक है वो रुक रुक के चलती है, ऐसी प्रॉब्लम होती है। कई बार क्या होता है कि एयर आ जाती है पेट्रोल के अंदर, जिसके कारण भी जो बाइक है वो रुक रुक के चलती है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, ठीक है, तो आज इस video में हम बात करेंगे कि ऐसी जो प्रॉब्लम होती है, ये प्रॉब्लम एक नॉर्मल है और इसका क्या सॉल्यूशन है, आज इस video में हम बात करेंगे। लेकिन पहले बता दूं कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस करना ना भूलिए, ताकि आपको ऐसे इंटरेस्ट video रोजाना देखने को मिल सके। तो शुरू करते हैं आज का video टाइम वेस्ट किए बिना, ओके। तो देखिए, अगर बाइक जो है platina bike है, अगर कोई और भी बाइक है, ठीक है, तो अगर आपको पता चला कि बाइक जो है वो बरसात में बहुत दो तीन घंटे के लिए, मान लीजिए कि बरसात दो तीन घंटे आपके बाइक पे पड़ी, ठीक है, तो जिसके कारण क्या हुआ कि जो पेट्रोल का टैंक है उससे पानी जो है वो अंदर उतर गया, ठीक है, और बाइक शुरू नहीं हो रही है। मान लीजिए बाइक अब अभी शुरू नहीं हो रही है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो पेट्रोल का जो टैंक है उसमें पानी अंदर ऐड हो गया है, तो उसको निकालने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, ठीक है, वो पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अगर अगर आपकी बाइक चल रही है, ठीक है, और पानी है, ठीक है, मान लीजिए शाम को बरसात आ गई और सुबह बाइक शुरू तो हो गई, ठीक है, और बाइक चल रही है लेकिन रुक रुक के चलती है, ठीक है, और आपको पता है कि शाम को बारिश हुई थी और सुबह जो जब मैंने bike start की तो स्टार्ट स्टार्ट तो हो गई, लेकिन चलते चलते रुक रुक के चल रही है, तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पर आपको क्या करना है कि पेट्रोल का जो टैंक है उसमें सारा पेट्रोल बाहर नहीं निकालना है, उसमें क्या करना है कि एक एयर की जो पाइप होती है उससे आपको जो है वो थोड़ा जो जो पेट्रोल है वो निकाल देना है, जिसके कारण जो जो थोड़ा जो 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 थोड़ा बहुत जो पानी होगा वो निकल आएगा और आपकी बाइक जो बाइक है वो अभी काम करने लगेगी, ठीक है। वो पूरा काम नहीं करेगी, लेकिन अभी टेम्पररी के लिए अगर आपको कहीं जाना है, कहीं जल्दी है, ठीक है, तो उसके कारण जो है वो बाइक वहाँ पर काम कर लेगी, ठीक है। लेकिन अगर ज़्यादा पानी आ गया है तो उसके लिए क्या करना होगा कि जो पेट्रोल की जो पाइप है उससे जो है वो जो सारा जो पेट्रोल है वो आपको एक प्लास्टिक के बॉटल में भरना होगा, ठीक है। तो वो मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूँ, वो प्रैक्टिकल मतलब पेट्रोल नहीं निकालूंगा, लेकिन आपको बताता हूँ कि कहाँ से क्या क्या करना है जिसके कारण जो है पेट्रोल वो आपको जो प्लास्टिक की बॉटल है उसमें भर भर सकते हैं, और कहाँ से आपको जो है वो एयर निकालनी है उसका जो तरीका है वो मैं बताता हूँ कि बाइक में कैसे अप्लाई करते हैं जिसके कारण जो है वो बाइक जो है वो आपकी सही हो जाए। तो प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, देख लीजिए दोस्तों, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे जो है वो प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए, जो है पानी निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना है वो ध्यान से समझ लीजिएगा। देखिए, अगर आपकी बाइक चल रही है, ठीक है, और बाइक चल रही है और रुकते रुकते चलती है, इसका मतलब क्या है, थोड़ा बहुत पानी है एयर से निकल आएगा। वो कैसे करना है वो सबसे पहले समझ लीजिए। यहाँ पे देख लीजिए, स्क्रू दिख रहा है आपको, इस स्क्रू के साथ एक जो होती है वो पाइप कनेक्टेड होती है। ये देख लीजिए, ये ये जो पाइप है इस स्क्रू के, इस जो स्क्रू है उसके साथ कनेक्टेड होती है। तो क्या करना है, ये ये जो स्क्रू है उसको लूज़ करना है। लूज़ लूज़ जब करेंगे तो इस इस जो पाइप है उससे जो भी है पेट्रोल और जो पानी है वो निकलेगा, ठीक है। थोड़ा बहुत जो भी पानी और पेट्रोल होगा वो थोड़ा बहुत निकलेगा। थोड़ा पेट्रोल और पानी निकलेगा तो इसके कारण क्या होगा कि जो जो थोड़ा बहुत जो पानी होगा वो इससे निकल आएगा। अगर बाइक अभी भी वैसा कर रही है, मतलब रुक रुक के चलती है, तो इसका मतलब क्या है कि जो जो पेट्रोल का जो टैंक है उसमें ज़्यादा मात्रा में पानी है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि जो पेट्रोल का टैंक है उसके साथ एक पेट्रोल की जो पाइप होती है वो कनेक्टेड होती है, उससे जो है वो जो सारा पेट्रोल और पानी जो है वो निकालना होगा और एक प्लास्टिक की बोतल में भरना होगा, ठीक है। वो कैसे करते हैं आइए देखते हैं सबसे पहले उसको, ठीक है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो ये सारा जो टैंक का पेट्रोल है वो निकालने के लिए क्या करना है, सबसे पहले इसको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद ये पेट्रोल की आपको यहाँ पर देख लीजिए एक पाइप दिख रही होगी जो कि जो पेट्रोल का टैंक है उससे कनेक्टेड होती है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसको ऑफ कर दे, कर देना है और जो ये पाइप है इसको खोल देनी है। अगर आप खोलेंगे तो जो पेट्रोल है वो टैंक का जो सारा पेट्रोल है वो यहाँ पर आएगा नहीं, क्योंकि ये ऑफ है। अगर आपको ये जो पेट्रोल का जो पेट्रोल की जो पाइप है इससे जो सारा पेट्रोल निकालना है तो क्या करना है, इस इस बॉटल को आगे ले जाना है और जो पाइप है इसके अंदर रख देनी है। रख देने के बाद इसको कर देना है ऑन। ऑन करेंगे तो ऑन का जो भी सारा पेट्रोल दो तीन लीटर जो भी होगा वो वो दो तीन जो बॉटल है उसमें भर दिया जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, इसको कर देना है रिजर्व में। तो रिजर्व करने के बाद क्या होता है कि रिजर्व का जितना भी पेट्रोल होगा, एक, एक डेढ़ लीटर जितना भी होगा वो सारा जो है वो बॉटल में आ जाएगा। मतलब प्लास्टिक की बॉटल लेनी है, जिसके कारण क्या होता है कि पेट्रोल कितना है पानी कितना है वो सारा दिख सके, ठीक है। तो दो तीन चार जितनी भी बॉटल भर जाती है तो आपको क्या करना है कि दो तीन चार जितनी भी बॉटल है उसको रख देना है साइड पे दो तीन घंटे के लिए। दो तीन घंटे के लिए अगर आप इसको साइड में रख देंगे तो क्या होगा कि पेट्रोल पेट्रोल ऊपर रह, रह जाएगा और जो सारा पानी है वो आपको नीचे, नीचे दिखाई देगा। तो दो तीन जो चार बोतल आपने भर ली पेट्रोल की, तो अब क्या करना है कि दो तीन घंटे बाद जब अलग हो जाए कंप्लीट पेट्रोल और पानी, तो क्या करना है कि ऊपर का जो पेट्रोल है वो सारा डाल देना है इस टैंक के अंदर, ठीक है। दो तीन चार बोतल जितनी भी आपने भरी है तो क्या करना है कि जो पेट्रोल है और पानी जो वो अलग हो गए होंगे, तो दो तीन चार बोतल है वो अलग हो गए होंगे, तो क्या करना है कि जो पेट्रोल है वो सारा डाल देना है इस टैंक के अंदर और जो पानी पानी है वो फेंक देना है, ठीक है। तो अब सारा जो क्लीन पेट्रोल है वो आपके टैंक में आ गया, एक भी पानी, थोड़ा भी पानी अब आपके टैंक में बचा नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों देख लीजिए, आपको इस प्रॉब्लम का मतलब ये जो प्रॉब्लम थी उसका सॉल्यूशन आपको मिल गया होगा, ठीक है। तो कैसे क्या करना है, कहाँ से पेट्रोल निकालना है, ठीक है। अगर आपकी बाइक में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, कई बार क्या होता है, मैंने आपको बता दिया आगे कि बरसात आ रही है तो कई बार पेट्रोल के अंदर पानी मिक्स हो जाता है। तो इसके कारण क्या करना होता है कि कोई भी प्लास्टिक की जो बोतल है उसमें पेट्रोल भर देना है और पेट्रोल और पानी जब अलग हो जाए तो क्या करना है कि पेट्रोल जो है ऊपर का जो पेट्रोल है वो डाल देना टैंक के अंदर, वो जो पानी पानी जो है वो फेंक देना है, ठीक है। तो इसके कारण क्या होगा कि सारा जो क्लीन पेट्रोल होगा वो आपके जो टैंक है पेट्रोल, मतलब बाइक के जो टैंक है पेट्रोल का, उसमें आ जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आपको video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस video को लाइक और शेयर करना ना भूलिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना ना, ना भूलिए, ताकि आपको ऐसे इंटरेस्ट video रोजाना देखने को मिल सके। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।